हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको maths के टोटल तीन ऐसे ट्रिक्स बताने वाला हूं जिसके मदद से आप बहुत ही फास्ट कैलकुलेशन कर पाएंगे। ठीक है, गुणा का ही ट्रिक है। तो देखिए ये पहला ट्रिक हमारा इसमें क्या है कि अगर दिया हो कि अंठानवे और पंचानवे, ठीक है, अगर आपको ट्रिक मालूम है तो आप इसको कहेंगे कि अच्छा इसमें दो और पाँच, तो पहला आपका हो जाएगा दस, उसके बाद से फिर इसमें से आपका हो जाएगा तिरानवे। ये बस आपका सिंपल आंसर हो गया, लिखने में ही जो समय लगे वही लगेगा। ठीक है, अगर आप इस ट्रिक को समझते हैं। अब जैसे कि इसको अगर करना होगा तो इसको इसको आप क्या कहेंगे, ये आठ कम है, ये नौ कम है, तो आपका हो जाएगा बहत्तर। उसके बाद से फिर यहाँ पर इसमें से नौ घटेगा, आपका हो जाएगा तिरासी। ये चीज़ कैसे पॉसिबल हो सकता है, ये आपका ट्रिक से हो सकता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर है, ये आपका तीन है, ये पंद्रह है, तो ये आपका पहला हो जाएगा पैंतालीस, उसके बाद से इसमें से तो आपको दो घटेगा, आपका हो जाएगा बयासी, सिंपल आपका हो जाएगा आंसर। ठीक है, ये चीज़ इस तरीके के आप भी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको ट्रिक पता होना चाहिए। ठीक है, तो क्या ट्रिक है आइए देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ तीन टोटल तीन क्वेश्चन हमने ले लिए। ठीक है, तो आइए इसके पीछे के रीजन को समझते हैं, इसके पीछे के ट्रिक्स को समझते हैं। तो देखिए इसमें अगर इस चीज़ को ध्यान से देखेंगे तो ये क्या है, ये संतानवे क्या है सौ के पास में, पंचानवे क्या है सौ के पास में है। ठीक है, तो संतानवे सौ से कितना कम है, तीन कम है। ठीक है, पंचानवे कितना कम है, पाँच कम है। ठीक है, तो जितना कम है उसी को हम आपस में गुणा कर देंगे। ये तीन कम है, ये पाँच कम है, तो तीन पच्चीस कितना होता है पंद्रह। सिंपल आपको यहाँ पर लिख देना है पंद्रह। ठीक है, दो इसमें क्या है कि दो दो अंक है दोनों में, तो इसलिए ये जो हम लिखेंगे हम क्या करेंगे दो अंक में ही लिखेंगे। जैसे कहीं कहीं पर क्या होगा कि आपका कहीं पर एक आ, मान लीजिए यहाँ पर अगर पाँच आ जाता तो हम क्या करते हैं यहाँ पर आगे जीरो लगा लेते हैं। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब इसके बाद से क्या करेंगे कि इसमें से ये संतानवे क्या है सौ से तीन कम है, पंचानवे क्या है पाँच कम है, तो इस ये जो पाँच कम है इस पाँच को आप संतानवे में से घटा दीजिए, ठीक है, या फिर ये क्या है संतानवे, ये तीन कम है तो आप क्या कर सकते हैं कि तीन को आप पंचानवे में से भी घटा सकते हैं। ठीक है, किसी में से आप किसी को भी घटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो जो छोटा है जो कम है उसी को हम घटा देते हैं। तो ये वाला क्या है सौ से तीन कम है, तो इसी तीन को हम पंचानवे में से घटा देंगे तो कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा बानवे। सिंपल आपका आंसर आ गया। देखिए कितना आसान है। ठीक है, इस चीज़ को अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो एकदम से एक दो दो तीन सेकंड में आप कर लेंगे। अब जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे तो ये कितना कम है, ये आपका दो कम है, ये कितना कम है तो ये आपका पंद्रह कम है। ठीक है, तो पंद्रह दूना तीस, सिंपल आपका ये हो गया। ठीक है, अब इसके बाद से क्या करेंगे कि यहाँ पर सौ से ये वाला दो कम है ना, ठीक है, तो इसी दो को क्या करते हैं पचासी में से घटा करके लिख दीजिए, आपका आंसर आ गया। ये आपका देखिए एटी थ्री।
सिंपल आपका आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल आसान है। अब इसके बाद से इसको समझेंगे। अब ये वाला क्या है, तो ये कितना कम है, तेरह कम है, ठीक है, तेरह कम है। ये कितना कम है, आठ कम है, ठीक है। तो तेरह बटे एक सौ चार, इसमें क्या है आपका एक सौ चार तीन डिजिट में आ गया। तो हम क्या करेंगे, एक सौ चार कैसे लिखा है, एक जीरो चार, तो हम क्या करेंगे, यही दो डिजिट हम लिखेंगे केवल, ठीक है, जीरो चार लिखेंगे, एक हमारे पास हासिल में बचा हुआ है, ठीक है, क्योंकि हमें दो ही अंक लिखना है। अब इसके बाद से क्या करेंगे, तो ये वाला आठ कम है ना, तो आठ इसमें से हम घटा लेंगे, ठीक है। तो सेवेंटी नाइन आपका बचेगा, सेवेंटी नाइन में से एक को जोड़ देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, एटी हो जाएगा। तो ये हमारा पहला ट्रिक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब बढ़ते हैं दूसरे ट्रिक की तरफ, ठीक है। यहाँ पर हमने कुछ और क्वेश्चन ले लिए, ठीक है। इसमें क्या है, अड़तालीस गुणे पाँच, बावन गुणे पच्चीस और आठ सौ सोलह गुणे एक सौ पच्चीस, ठीक है। अब इसका गुणा हम ट्रिक से कैसे करेंगे, देखिए अगर आपको ट्रिक पता है तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर जीरो लगाएंगे और यहाँ पर आपको चौबीस लिखेंगे और सिंपल कहेंगे कि ठीक है ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है, इतना आसान है। अब जैसे कि यहाँ पर है, अगर ये वाला आपको ट्रिक पता है तो इसमें आप क्या करेंगे, तो आप करें लिखेंगे कि एक दो जीरो लगाएंगे, ठीक है, उसके बाद से एक लिखेंगे और तीन लिखेंगे, सिंपल आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। अब ये वाला अगर आपको ट्रिक पता है तो आप कहेंगे कि एक दो तीन जीरो लगाएंगे और उसके बाद से एक और जीरो लगाएंगे और दो, सिंपल आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है, बस ट्रिक का ये सारा खेल क्या है, ट्रिक का खेल है, ठीक है। तो इसके पीछे का ट्रिक क्या है, आइए उसको समझते हैं। अब देखिए यहाँ पर, ठीक है, अब देखिए अगर आपको ये वाला ट्रिक समझना है तो उससे पहले तो आपको ये शॉर्टकट में जो भाग करते हैं, ठीक है, ये वाला चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये आपको पता होगा। तो देखिए इसको कैसे करते हैं, थोड़ा बहुत जान लेते हैं। तो देखिए दो से जैसे इसमें इस पूरे अंक में हमें भाग करना है, ठीक है, तो पहले दो इक्यानम दो, ठीक, उसके बाद से ये अब इसका कहानी खत्म। अब इस पर आते हैं, दो दूना चार, दो बार में, ठीक है, फिर दो तिया, अच्छा इसमें तीन ही है तो दो इक्यानम दो, अब यहाँ पर तो तीन है तो एक हासिल बच गया, उसी एक हासिल को इस आठ के आगे रख देंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, तो दो नवा अट्ठारह, सिंपल ये इसका भागफल निकल गया, ठीक है। अब इसी तरीके से चार से करना है तो चार दूना आठ हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद से क्या करेंगे, अब इसमें करेंगे तो चार इक्यानम चार, अब इस यहाँ तो पाँच है, एक हासिल बचा, यहाँ पर कर देंगे तो चौदह हो जाएगा, तो चार तिहाई बारह कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चौदह था, हमारा आया है बारह, बचा दो, दो को हम इस आठ के आगे कर देंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। तो चार का पहाड़ा ऐसा पढ़ेंगे कि अट्ठाईस आ जाए, ठीक है। तो क्या चार में अट्ठाईस आएगा, तो इसमें आपका चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है, तो सात बार में आपका आ जाएगा, सिंपल ये भी आपका हो गया, ठीक है। अब जैसे आठ से करना है तो आठ एक नम आठ, ठीक है। अब यहाँ पर तो एक ही है तो हमें इसको भी लेना पड़ेगा, तो जीरो लगा लेंगे और दो अंक साथ ले लेंगे तो आठ दूना सोलह, ये मामला क्लियर। अब यहाँ पर चार है, ठीक है। अब चार क्या है, इस आठ से छोटा है तो ये वाला अंक भी लेना पड़ेगा, तो हम जीरो लगा लेंगे, ठीक है। तो आठ छके अड़तालीस, सिंपल आपका ये आ गया, ठीक है। तो ये तो मान लीजिए आसान था, ठीक। अब जैसे कि अगर आपके सामने आ जाता है क्वेश्चन इस तरीके का कि अगर मान लीजिए आपका सामने आ जाता है इक्यावन, ठीक है, इक्यावन, इसमें आपको करना है दो से भाग, तो इसमें आपको पता है कि दो दूना चार, ठीक है, दो दूना चार आ जाएगा। अब यहाँ पर एक बच गया, ठीक है, एक को हम यहाँ पर कर देंगे, एक के आगे एक हो जाएगा तो कितना हो जाएगा ग्यारह, दो पचे दस, ठीक है, ग्यारह था, अब दस ही आया है, अब एक और हासिल बच रहा है तो उसका क्या करेंगे, छोड़ तो देंगे नहीं, तो दशमलव लगाएंगे। अब एक उस जो बचा था एक, उसके आगे द, द, जब यहाँ पर दशमलव लगेगा उसके आगे जीरो हो जाएगा, ठीक है, दो पचे दस, सिंपल ये मेथड होता है, ठीक है। तो ये वाला जो चीज़ होता है ये आपको थोड़ा सा मन में ही अधिक करना पड़ता है, ठीक है। अब उसी तरीके से जैसे कि मान लीजिए कि अगर चार से करना हुआ, ठीक है, तो कुछ क्वेश्चन ले लेते हैं, मान लीजिए आठ नौ पाँच इस तरीके से ले लिए, चार से हमें करना है, ठीक है। तो ये तो आपका कट जाएगा सिंपल, चार दूना आठ, ठीक है, यहाँ पर चार दूना आठ एक बच जाएगा, ठीक है, एक को हम इसके पास भेज देंगे तो पंद्रह हो जाएगा, चार तीन बारह, चार चौके सोलह, तीन बार में तो बारह बचेगा तीन, ठीक है, दशमलव लगा के तीन बचा है, तीन के पीछे हम जीरो लगा लेंगे, ठीक है, यहाँ पर दशमलव लगाए तो। अब इसके बाद से क्या करेंगे, तो चार सत्ते अट्ठाईस, सात बार में आपका हो जाएगा अट्ठाईस। अब क्या बचा, तीस था हमारा, अट्ठाईस है, मतलब कि दो बचा है। तो ये चीज़ लिखा नहीं जाता है, मन में ही रखा जाता है, ठीक है। तो दो बचा तो दशमलव लगाइए तो जीरो बढ़ा लिए तो चार पचे बीस, ये चीज़ इस तरीके से होता है, ठीक है। इसी तरीके से ये जो आठ से भाग करना होता है, इस आठ से भी इसी तरीके से करेंगे, ठीक है, यही मेथड रहेगा। तो चलिए ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। अब ये चीज़ अगर आपको क्लियर हो गया तो देखिए ट्रिक आपको कितना ज़बरदस्त तरीके से होगा। देखिए अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आसान समझते हैं, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पर अड़तालीस गुणे पाँच था तो हमने फटाक से दो सौ चालीस लिख दिया, लेकिन ये कैसे, ठीक है, तो समझिए इसमें हमें करना क्या होता है कि जब यहाँ पर पाँच हो, ठीक है, पच्चीस हो या फिर एक सौ पच्चीस हो, ठीक है, अगर आपको इन तीनों में से किसी से भी और कितना भी बड़ा संख्या हो अगर उसमें आपको गुणा करना होगा तो सिंपल क्या करेंगे, पाँच है, ठीक है, तो इसमें गुणे में हम दो कर देंगे और इसके भाग में हम दो कर देंगे, बस और कुछ नहीं। पच्चीस है तो इसके गुणे में हम चार कर देंगे और इसके भाग में हम चार कर देंगे, ठीक है। एक सौ पच्चीस है तो इसके गुणे में हम आठ कर देंगे, इसके भाग में हम आठ कर देंगे, ठीक है। अब देखिए इससे कोई अंतर भी नहीं पड़ेगा, ये क्या है, ये ऊपर है, ये आपका नीचे है, हम चाहे तो इससे इससे हम काट भी सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें काटना नहीं, हमें ट्रिक अप्लाई करना है। तो इसके लिए देखिए जब इसमें हम यहाँ पर हम दो कर देंगे और यहाँ पर हम दो कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका दस हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक है। गुणे में है तो गुणा लगा देंगे, इससे जब इसमें भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, फिर दो चौका आठ, ठीक है। अब दस का गुणा जब इसमें करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस ही तो आएगा ना, ठीक है। तो यही इसका ट्रिक है, ठीक। अब जैसे कि इसमें पच्चीस है तो पच्चीस है मतलब कि चार तो पच्चीस चौका सौ, तो दो जीरो यहाँ पर रख लेंगे, ठीक है। चार से अब इसमें भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो चार एक नम चार, हासिल बचा एक, और उसके बाद से चार तीन बारह, तेरह सौ आ गया था, ठीक है। और उसके बाद से अब इसमें अगर देखेंगे तो आठ से इसमें, तो एक सौ पच्चीस में अगर आठ से आप गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा एक हज़ार, तो एक हज़ार में तीन जीरो होता है तो उसी तीन जीरो को यहाँ पर ले लीजिए। अब आठ से इसमें भाग कर दीजिए तो आठ एक नम आठ, अब यहाँ पर दो अंक लेना पड़ेगा तो जीरो लगा लेंगे, आठ दूना सोलह, सिंपल आपका ये आंसर हो गया, ठीक है। लेकिन अगर आपके सामने जैसे कि यहाँ अड़तालीस था, ठीक है, दो से हमने काटा है, पूरा पूरा कट गया है, तो ये तो हमारा ईजिली हो गया। लेकिन अगर सैंतालीस होता तो सैंतालीस तो दो से नहीं कटेगा, अगर होता सैंतालीस गुणे पाँच, तब हम क्या करते हैं इस कंडीशन में, तो इस कंडीशन में देखिए हम क्या करेंगे, तो हमें पता है कि दो से ही गुणा करना है, ठीक है, और दो से ही भाग करना है, ठीक। तो दो पच्चे दस, यहाँ पर हमारा हो जाएगा दस, ठीक है। अब दो से इसमें करेंगे तो दो दूना चार, फिर दो तिया छः, ठीक है, तो बचेगा कितना, छः हमारे पास आया है, यहाँ पर तो सात है, एक बचा है, दशमलव लगा लेंगे और उस एक के आगे हम जीरो कर लेंगे, ठीक है, तो दस हो जाएगा, तो दो पच्चे दस, और ये ये वाला दस क्या है, गुणे में है। अब इसके बाद से जब एक जीरो यहाँ पे है, ठीक है, तो इस जीरो का जब आप इसमें गुणा करेंगे तो ये वाला दशमलव आपका पीछे चला आएगा, ठीक है, इस जीरो की वजह से ये दशमलव आपका पीछे चला आ जाएगा, ठीक है। गुणा करके देख लीजिएगा, आपका ऐसा ही होगा। तो आपका क्या बचेगा, दो तीन पाँच, दशमलव लगा के जीरो, तो इसका कोनो वैल्यू नहीं है, अगर दशमलव के बाद से जीरो है तो इसका कोनो वैल्यू नहीं है, तो दो सौ पैंतीस आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब इसी तरीके से कोई और बड़ा क्वेश्चन लेते हैं, तो बड़ा क्वेश्चन मान लीजिए दो पाँच चार तीन, ठीक है, गुणे से आपको पाँच करना है, कैसे करेंगे, तो सिंपल आपको इसमें अगर दो से आप गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा दस, ठीक है। अब इसमें जब आप दो से भाग करेंगे तो दो एक नम दो, दो दूना चार, एक बचा, एक को यहाँ ट्रांसफ़र कर देंगे, दो सत्ते चौदह, फिर दो एक नम दो, एक बचा, दशमलव लगा लेंगे, उसके बाद से दस हो जाएगा, दो पचे दस, ठीक है। अब इस जीरो की वजह से दशमलव आपका यहाँ ट्रांसफ़र हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा दो सात एक पाँच, सिंपल आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो ये तरीका होता है। अब इसी तरीके से चलिए अब और भी देख लेते हैं। अगर पच्चीस से होता है तो मान लीजिए कि यहाँ पर आपके सामने है चार आठ दो सात, ठीक है, इस तरीके का कुछ है और गुणे में पच्चीस है। कैसे करेंगे आप, तो देखिए इसको कैसे करेंगे। तो यहाँ पर पच्चीस से होगा सौ, दो जीरो यहाँ पर ले लेंगे, ठीक है। चार से इसमें भाग कर दीजिए, चार एक नम चार, उसके बाद चार दूना आठ, ठीक है। अब यहाँ पर तो दो है, हमें भाग करना है चार से, तो ये साथ में ले लेंगे, ठीक है। तो चार सत्ते अट्ठाईस ज़्यादा हो जाएगा, तो चार छः के चौबीस, छः बार में ले लेंगे, ठीक है। और हाँ, हमने दो अंक लिया है तो यहाँ पर जीरो भी करना पड़ेगा, तो छः बार में चार छः के चौबीस, बचा तीन, ठीक है। तो दशमलव लगा के तीन के पीछे हमारा जीरो हो जाएगा, तो चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है। अब इसके बाद से हमारा आया था तीस और चार सत्ते हमारा कितना आया, अट्ठाईस से आया है, तो मतलब कि दो बचा है, ठीक है। दो के पीछे दशमलव लगाए तो जीरो लगा दें, चार पचे बीस, ये आपका आ जाएगा, ठीक है। और गुणे में मान लीजिए यहाँ पर क्या है आपका सौ, सौ लिखिए, ठीक है। यहाँ पर अगर गुणे में अगर आप लिख रहे हैं तो सौ लिखिए, ठीक है। अब दो जीरो है तो ये दशमलव दो अंक पीछे आएगा, ठीक है। तो क्या बचेगा, बारह जीरो छः सात पाँच, ये सिंपल आपका आंसर। अब ये क्या करते हैं, एक सौ पच्चीस वाला भी देख लेते हैं, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस में हमें आठ से भाग करना है, ठीक है। तो आठ से इसमें भाग करेंगे, इसमें आपको आठ से गुणा करना है, ठीक है। तो आठ से, तो आठ थ्री का चौबीस, आठ एक नम आठ, अब बचा है सात, ठीक है। तो सात तो छोटा है तो इसको भी साथ ले लेंगे, उसके लिए जीरो लगा लेंगे, ठीक है। तो आठ आठ चौंसठ, आठ नौ बहत्तर, ठीक है, आठ नवा बहत्तर। अब यहाँ पर आपका कितना बचा है, तो बहत्तर मतलब कि चार बचेगा, ठीक है। दशमलव लगा लेंगे, चार के पीछे जीरो, तो आठ पचे चालीस, ठीक है। अब गुणे में, अब इसमें अगर हम आठ से कर देंगे तो आपका आ जाएगा एक हज़ार, ठीक है। तो देखिए इस जीरो की वजह से तो ये वाला दशमलव आपका यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गया, ठीक है। अब ये वाला क्या हो जाएगा, इसमें आपका गुणा हो जाएगा, तो ये आपका आंसर आ जाएगा इकतीस जीरो नौ पाँच और ये दोनों जीरो, ठीक है। अब दशमलव आपका यहाँ पर, तो इसका कोनो मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ आपका होता है आंसर। दोस्तों यहाँ पर हमारे पास आ चुका है ट्रिक नंबर तीसरा, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला हमने ट्रिक बताया था जिसमें हमने बताया था कि सौ के नज़दीक अगर कोई अंक है तो उस पर कौन सा ट्रिक काम करेगा, ठीक है। दूसरा हमने बताया था कि पाँच, पच्चीस और एक सौ पच्चीस से हम कैसे गुणा करेंगे, ठीक है, कितने भी बड़े नंबर का। अब देखिए तीसरा हमारा है इसमें क्या कहता है कि अगर कोई भी दो अंकों वाला कोई भी अंक हो और उसका अगर आपस में गुणा करना हो तो देखिए इसको कैसे करेंगे, ठीक है। सिंपल आपको क्या करना है कि इसके पीछे का और इसमें पीछे का दोनों का आपस में गुणा कर लेना है, ठीक है। तो चार दूना आठ, सिंपल आपका हो जाएगा आठ, ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके बाद से इसी वाले चार से इस तीन में भी गुणा कर लेना है, तो चार तीन बारह। अब इसको आपको मन में याद रखना है, ठीक है। अब दो को उठाना है और इसके साथ में गुणा कर देना है, ठीक है। तो चार तीन बारह हुआ था और दो दूना चार, तो बारह और चार कितना हो जाएगा आपका सोलह, ठीक है। तो सोलह का यहाँ पे छः लिख देना है, हाथ में आपका हासिल एक बचा है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है कि शुरू हमने पीछे से किया था और इसमें जो ख़त्म क्या करेंगे ये आगे वाले डिजिट से करेंगे, ठीक है। तो दो तिया छः और एक लिए सात, सिंपल आपका हो जाएगा आंसर, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अब इसके बाद से इसी तरीके से इसको देखिए, आठ दूना सोलह का छः, हासिल बचा एक, ठीक है। आठ पच्चीस चालीस, चार दूना आठ, चालीस और आठ अड़तालीस, एक उनचास का नौ, हासिल बचा चार, ठीक है। तो चार पच्चीस बीस, चार चौबीस, सिंपल आपका आंसर आ गया, फटाफट ऐसे होगा, ठीक है। अब जैसे इसको करना है, दो दूना चार, ठीक है, दो एक नम दो और उसके बाद से चार दूना आठ, आठ दो दस का जीरो, ठीक है, चार कम चार एक पाँच, हो गया आंसर। क्या करना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये तरीका होता है। आइए और भी कुछ क्वेश्चन लेते हैं और उसको हल करते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, ठीक है। तो पाँच दूना दस का जीरो, हासिल बचा एक, ठीक है। नौ दूना अट्ठारह याद रखेंगे, पाँच पच्चे पच्चीस, ठीक है, अट्ठारह और पच्चीस, तो अट्ठारह और पच्चीस आपका कितना हो जाएगा, तो पच्चीस दस पैंतीस, पाँच चालीस और तीन तिरालीस हो जाएगा, और एक हासिल लिया चौवालीस का चार, ठीक है। पाँच नौ पैंतालीस और चार आपका कितना हो जाएगा, उनचास, सिंपल आपका आंसर हो गया, ठीक है। इसको देखिए तीन दूना छः और उसके बाद से सात का इक्कीस, याद रखेंगे, छः दूना बारह, तो इक्कीस और बारह आपका कितना हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा इक्कीस और बारह तैंतीस, तैंतीस का तीन, ठीक है। और उसके बाद से हासिल तीन बचा हुआ है, इसको याद रखेंगे, तो सात छः बयालीस और तीन पैंतालीस, सिंपल आपका आंसर हो जाएगा। सात दूना चौदह का चार, हासिल बचा एक, ठीक है। सात एक नाम सात और इसको याद रखेंगे, और छः दूना बारह, ठीक है। तो बारह सात आपका हो जाएगा उन्नीस, एक बीस का जीरो, ठीक है। छः का नाम छः दो आठ, सिंपल आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये वाला जो तीनों ट्रिक था ये सभी के सभी आपको इजीली समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें अलग प्रकार के ट्रिक को सीखेंगे।